Hello, good evening my dear students of class twelfth. कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आवाज़ थोड़ी बैठ गई है मेरी। तो आज मैं आप लोगों की ACCOUNTS की क्लास लूँगा। बहुत लंबा समय हो गया ACCOUNTS की क्लास लिए हुए। तो ACCOUNTS की जो लास्ट वीडियो थी उसमें मैंने आप लोगों को इंटरेस्ट ऑन लोन का टॉपिक क्लियर किया था। आज मैं आपको LESSON 1 का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं। देखिए, profit and loss account, profit and loss appropriation account, इन दो ACCOUNTS के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। एक बार और डिस्कस कर लेते हैं बच्चों, profit and loss account, PL appropriation account. ठीक है, सबसे पहले देखिए हम डिस्कस करेंगे profit and loss account के बारे में। ठीक है, सबसे पहले हम लेंगे क्या क्रेडिट साइड में बाई प्रॉफिट। सबसे पहले पीएल अकाउंट में हम क्या लेंगे, बाई प्रॉफिट। एक बार ध्यान रखिएगा बच्चों आप लोग, अगर क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट दिया हुआ है तो पीएल अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर नेट प्रॉफिट नहीं दिया है तो हमें पीएल अकाउंट बनाना पड़ेगा। एक बार और बात करते हैं बच्चों, मैं ये कह रहा हूं कि अगर क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट दिया है तो हमें पीएल अकाउंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम उसको डायरेक्ट पीएल अप्रोप्रिएशन में ले लेंगे बाय नेट प्रॉफिट। लेकिन अगर क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट नहीं दिया है तो हमें profit and loss account बनाना पड़ेगा। एक और तरीके से हम जान सकते हैं बच्चों कि profit and loss account हमें कब बनाना है। सबसे पहले interest on loan, rent, manager commission, अगर इन तीन चीजों में से कुछ भी आ गया बच्चों, let me repeat it one more time, interest on loan, manager commission और रेंट, अगर ये तीनों चीजों में से कुछ भी आया तो हमें पीएल अकाउंट बनाना पड़ेगा। याद करिए बच्चों, क्लास 11 के ACCOUNTS के जो चैप्टर था final ACCOUNTS, trading account, PL account and balance sheet, उसमें पीएल अकाउंट में हम इंटरेस्ट ऑन लोन, रेंट और मैनेजर कमीशन लेते थे। तो बच्चों ये बात ध्यान रखिएगा, interest on loan, manager commission और रेंट, अगर इन तीन चीजों में से एक भी आया तो हमें पीएल अकाउंट बनाना पड़ेगा। ओके बच्चों, अब आप नोटिस करिए इंटरेस्ट ऑन लोन के मैंने नीचे लिखा है लोन टेकन बाय फर्म, यानी कि अगर फर्म ने लोन लिया तो इसका मतलब फर्म को उसका इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। And we all know all expenses are taken on the debit side. तो ये लिखा मैंने to interest on loan, loan taken by firm, अगर फर्म ने लोन लिया है तो उसका इंटरेस्ट डेबिट साइड में आएगा बिकॉज फर्म को ये पे करना है। ठीक है, इसके बाद देखिए क्या लिखा है मैंने, टू रेंट। रेंट भी फर्म के लिए एक्सपेंस है। और ध्यान रखिएगा बच्चों, ये पीएल अकाउंट और पीएल अप्रोप्रिएशन ये हम लोग फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाएंगे। किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बनाएंगे बच्चों? फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये हम बनाएंगे फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से कि फर्म की अगर कमाई हो रही है तो क्रेडिट में, फर्म का एक्सपेंस है तो डेबिट में। तो रेंट फर्म के लिए एक्सपेंस होगा, अगर फर्म ने कोई प्रॉपर्टी लेके उसका रेंट पे कर रहा है तो वो आएगा डेबिट में। और मैनेजर कमीशन, ये मैं आप लोग के लिए और क्लियरली लिख देता हूं, मैनेजर कमीशन। और मैनेजर कमीशन देखिए मैंने यहां पे लिखा भी है, only on profit. Manager commission सिर्फ प्रॉफिट पे मिलेगा, अगर लॉस हुआ है फर्म को मैनेजर कमीशन नहीं मिलेगा। लिखा भी है तो भी मैनेजर कमीशन नहीं मिलेगा, because manager को कमीशन सिर्फ प्रॉफिट पे मिलता है, लॉस पे नहीं मिलता। तो इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर फर्म ने लोन लिया है, रेंट और मैनेजर कमीशन, ये तीनों कहां पे आएंगे बच्चों? डेबिट में। क्रेडिट में क्या आएगा बच्चों? प्रॉफिट आएगा। क्या आएगा? प्रॉफिट। और एक बार और लिखा है मैंने बाय इंटरेस्ट ऑन लोन, लेकिन बच्चों इसमें कंफ्यूज मत होना, ये वाला इंटरेस्ट ऑन लोन क्यों आएगा क्रेडिट में? Because loan given by firm. अगर फर्म ने लोन दिया है तो फर्म को उसका इंटरेस्ट मिलेगा, तो फर्म के लिए वो इनकम है। और इनकम कहां शो होता है बच्चों? Credit side. तो don't get confused, अगर फर्म लोन ले रहा है तो इंटरेस्ट ऑन लोन डेबिट में आएगा, और अगर फर्म लोन दे रहा है तो इंटरेस्ट ऑन लोन क्रेडिट में आएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए बच्चों मैंने क्या लिखा है, अगर क्रेडिट का टोटल डेबिट के टोटल से ग्रेटर है, बड़ा है, तो नेट प्रॉफिट, और अगर क्रेडिट का टोटल डेबिट के टोटल से कम है तो नेट लॉस। और यहां पे मैंने नेट लॉस के आगे स्टार बनाया हुआ है और नेट प्रॉफिट के आगे भी स्टार बनाया है। और स्टार का मतलब होता है बच्चों दोनों में से कोई एक आएगा, मतलब या तो नेट लॉस आएगा या तो नेट प्रॉफिट आएगा। पर्टिकुलर यहां पे आप डिटेल लिखेंगे, अमाउंट में आप जो टर्म अमाउंट है, जो एग्जैक्ट अमाउंट है वो लिखेंगे, पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट। और अगर डेबिट, सॉरी क्रेडिट का टोटल ज्यादा है तो नेट प्रॉफिट, डेबिट का टोटल ज्यादा है तो नेट लॉस। देखिए बच्चों मैंने लिखा भी है, क्रेडिट डेबिट से बड़ा है नेट प्रॉफिट, क्रेडिट डेबिट से छोटा है नेट लॉस। या तो पीएल अकाउंट में नेट लॉस होगा या नेट प्रॉफिट। क्लियर है बच्चों?
अब इसके बाद हम बनाएंगे पीएल APPROPRIATION। अगर नेट प्रॉफिट हुआ है बच्चों तो इसे हम लेंगे क्रेडिट साइड। इसको मैं कहता हूं क्रिस क्रॉस रूल, मतलब पीएल अकाउंट के डेबिट में तो फर्म के क्रेडिट में। आप देख लीजिए पीएल अकाउंट में अगर नेट प्रॉफिट हुआ है जो हम डेबिट में ले रहे हैं बांटने के बाद डिस्ट्रीब्यूट करके, वो हम कहां लेंगे? पीएल APPROPRIATION के क्रेडिट में। और अगर नेट लॉस हुआ है जो पीएल अकाउंट के क्रेडिट में आ रहा है तो पीएल APPROPRIATION के कहां चला जाएगा? डेबिट में। और स्टार क्यों बनाया गया है बच्चों? क्योंकि दोनों में से कोई एक आएगा, या तो नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। यानी पीएल अकाउंट बना के, सॉरी, पीएल अकाउंट बना के जो नेट प्रॉफिट और नेट लॉस आएगा उसे हमें लेना है पीएल APPROPRIATION। नेट प्रॉफिट है तो क्रेडिट में, नेट लॉस है तो डेबिट में। अब देखिए डेबिट में कौन-कौन सी चीजें आएंगी। टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, मतलब पार्टनर जो कैपिटल लगाते हैं उस पे फर्म को इंटरेस्ट देना पड़ता है, तो फर्म के लिए वो क्या है बच्चों? एक्सपेंस। इसलिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को मैंने कहां ले लिया? डेबिट में। टू सैलरी, फर्म जो पार्टनर्स हैं उनको वो सैलरी देती है, या तो मंथली या ईयरली या क्वार्टरली। अगर मंथली सैलरी देगी तो 12 से मल्टीप्लाई करेंगे, इंटू करेंगे, और अगर ईयरली सैलरी देगी पर एनम तो डायरेक्ट ले लेंगे, और अगर क्वार्टरली सैलरी देगी तो multiply by 4, because 1 year में कितने क्वार्टर्स होते हैं? 4। मान लीजिए किसी को 500 की सैलरी मिल रही है पर मंथ, 500 इंटू 12 6000, तो हम 6000 को कहां लेंगे? यहां पे। और अगर 500 पर एनम है, मतलब पूरे साल का, तो हम कितना लेंगे? 500। और अगर 500 पर क्वार्टर है तो 500 इंटू 4 2000, because एक साल में कितने क्वार्टर होते हैं बच्चों? 4। ठीक है। टू कमीशन, बच्चों यहां पे अभी कंफ्यूज मत होना, ये मैनेजर कमीशन है, ये सिंपल कमीशन है। अगर मैनेजर कमीशन है तो वो पीएल अकाउंट में आएगा, सिंपल कमीशन है या पार्टनर कमीशन है तो वो profit and loss appropriation account में आएगा। उसके बाद टू रिजर्व, रिजर्व भी फर्म के लिए एक्सपेंस है, वो भी डेबिट में। क्रेडिट में क्या आएगा बच्चों? सिर्फ एक चीज, by interest on drawing, by interest on drawing, यानी कि पार्टनर्स ने अगर फर्म से पैसा लिया है, अपने कैपिटल से पैसा विड्रॉ किया है, तो पार्टनर्स उसके बदले पेमेंट करेंगे, यानी फर्म को वो मिलेगा, फर्म के लिए वो इनकम है। और इनकम कहां आता है बच्चों? क्रेडिट साइड। उसके बाद देखिए बच्चों मैंने लिखा है By loss transferred to profit transferred. मतलब फिर से वही लॉजिक, अगर क्रेडिट का टोटल डेबिट के टोटल से ज्यादा है टू प्रॉफिट ट्रांसफर, और अगर डेबिट का टोटल क्रेडिट के टोटल से ज्यादा है बाय लॉस ट्रांसफर। और मैंने स्टार क्यों बनाया बच्चों? बिकॉज दोनों में से कोई एक आएगा, या तो प्रॉफिट या लॉस। और लास्ट में बच्चों देखिए, मैंने मैनेजर कमीशन के बारे में एक लिखा है, ये 11 में भी था, कई बार बच्चे इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। Manager commission after charging, after charging 10%। बच्चों अगर आफ्टर चार्जिंग बोलेगा ना और 10% है तो 10 बाई 110, मतलब 100 में हम उसको प्लस कर देते हैं। जैसे 5% है तो 5 अपॉन 105, 20% है 20 अपॉन 120। तो यहां पे मैंने एग्जांपल देके भी समझाया बच्चों। आफ्टर चार्जिंग 10% ऑन 55, 10 अपॉन 110, क्योंकि 100 में 10 प्लस करेंगे तो 110 इंटू 55, 5000। तो याद रखिएगा बच्चों, आफ्टर चार्जिंग बोलेगा तो 100 में उस परसेंटेज को हम प्लस कर देंगे। और सिंपल मैनेजर कमीशन होगा तो 10 बाई 100 इंटू 55। बच्चों इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये है पीएल अकाउंट और PL appropriation account. This is very important because इस चैप्टर में जो आने वाले टॉपिक्स हैं वो इसी से रिलेटेड है। अब हम आगे के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, ओके। तो बच्चों आज अब हम क्वेश्चंस करेंगे। देखिए नई बुक से मैं क्वेश्चंस कराऊंगा बिकॉज नई बुक अपडेट हो गई है, बहुत सारे नए क्वेश्चंस ऐड हो जाते हैं। तो लिख देखिए मैंने लिख दिया है 23-24 T S Grewal latest edition, ठीक है। पूरा क्वेश्चन बच्चों बहुत छोटा है, मैं लिख नहीं पाऊंगा, तो आप लोग क्वेश्चंस को प्लीज बुक से देखें। क्वेश्चन नंबर 15 मैं सॉल्व कर रहा हूं, मैं रीड कर रहा हूं क्वेश्चन आपके लिए। Vinod and Mohan are partners, Vinod और मोहन पार्टनर्स हैं। Vinod capital 1 lakh, Mohan capital 60,000। Interest on capital 6% per annum, Vinod salary 3,000 per month, net profit 80,000। Prepare PNL appropriation. क्योंकि बच्चों नेट प्रॉफिट दिया हुआ है तो हमें पीएल अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ क्या बनाएंगे, पीएल अप्रोप्रिएशन। तो ये हमने लिख दिया PL appropriation account, debit credit particular amount particular amount. सबसे पहले जैसा बच्चों मैंने आपको बताया था, जो नेट प्रॉफिट है वो क्रेडिट साइड में चला जाएगा। नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया हुआ है 80,000, तो बाई नेट प्रॉफिट 80,000। उसके बाद लिखा है interest on capital. Interest on capital कहां आएगा बच्चों? डेबिट में, टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल।
अभी हिडनबर्ग कितना है?
ये आईओसी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का शॉर्ट फॉर्म है। यहां पे दो पार्टनर्स हैं, ये लिखा मैंने विनोद और ये लिखा मैंने मोहन। विनोद का कैपिटल है 1 लाख, 1 लाख का 6%, 6,000।
दस लाख कैसे आया?
और यहां पे आप इसको प्रॉपरली मेंशन करें, V's capital, M's capital. 1 lakh का 6% 6,000। दूसरा पार्टनर है मोहन, मोहन का कैपिटल है 60,000, 60,000 का 6% 3,600। और इन दोनों का टोटल अमाउंट के सामने ध्यान रखिएगा बच्चों, जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैंने विनोद और मोहन का निकाला है उसको मैं अंदर लिख रहा हूं पर्टिकुलर के नीचे, और जो टोटल आ रहा है उसको मैं कहां लिख रहा हूं, अमाउंट के नीचे। अगर आप इन दोनों को यहां लिख के अमाउंट लिखेंगे तो वो डबल काउंटिंग हो जाएगा, टोटल ज्यादा आ जाएगा, तो इसको ध्यान रखिएगा आप लोग। और अगर आप चाहें तो वर्किंग नोट में इसको आप शो कर सकते हैं बच्चों। एक बार चेक करिए तो आप, ये वाला आ रहा है इधर वाला, okay.
हाँ
Interest on capital Vinod 1 lakh का 6%, 6,000। मोहन 60,000 का 6%, 3,600। ये आ गया बच्चों, है ना। उसके बाद क्वेश्चन में लिखा हुआ है विनोद को 3,000 की सैलरी भी मिलेगी, और ये 3,000 की सैलरी पर मंथ, तो हम 3,000 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 12 से। To salary Vinod capital 3,000 multiply by 12। क्या ये नीचे तक पूरा आ रहा है? एक बार बताइए तो, ये नीचे तक पूरा आ रहा है?
आ रहा नहीं सब थोड़ा ही आ रहा है।
अच्छा, मतलब मुझे थोड़ा ऊपर लिखना पड़ेगा ताकि कवर हो जाए। To salary 3000 multiply by 12, 36,000 amount के नीचे। अब क्वेश्चन में इतना ही दिया हुआ है। अब बच्चों देख के बताइए किस साइड का टोटल ज्यादा है, क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा है, यानी नेट सॉरी प्रॉफिट ट्रांसफर्ड। तो जिस साइड का टोटल ज्यादा है उसको आप लिख के डबल लाइन खींचिए फॉर टेलिंग, टैली कराने के लिए। अब टू प्रॉफिट ट्रांसफर्ड। अब 36 और 9 45, 45 600 को हम 80 से क्या कर देंगे, माइनस। 80 में से 45 जाएगा, आएगा 35, 35 में से 600 और 34 400। मतलब इन दोनों के टोटल को मैंने 80 से माइनस किया, नेट प्रॉफिट आ गया, सॉरी प्रॉफिट ट्रांसफर आ गया 34 400। कई बार बच्चे इसका टोटल लिख देते हैं, बच्चों में टोटल नहीं लिखना है, जिस साइड का टोटल कम है उसको हमें जिस साइड का टोटल ज्यादा है उससे माइनस करके लिखना है। इन दोनों को प्लस करके आया 45 600, क्या मैंने उसका टोटल लिखा? नहीं, मैंने उसको इससे माइनस किया और लिख दिया 34 400। अब क्वेश्चन में रेशियो नहीं दिया है और हमने पढ़ा है बच्चों, अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है प्रॉफिट कैसे बटेगा, इक्वली। तो to Vinod's capital to Mohan's capital. एक बार चेक करिए तो ये आ रहा है, ये ओके।
हाँ सर।
अब दो पार्टनर है तो वन बाई टू, तीन होते तो वन बाई थ्री, चार होते तो वन बाई फोर। तो वन बाई टू से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, आएगा सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड और इसका भी टोटल, इसका भी प्रॉफिट आएगा सेवनटीन टू हंड्रेड और ये इसका टोटल। और इधर भी एट्टी, फिर इधर भी एट्टी लिख के डबल लाइन। देखिए तो ये एट्टी आ रहा है, एक बार चेक करिए,
नहीं सर।
थोड़ा ऊपर लिखूं। अब देखिए क्या अब आ रहा है,
हाँ सर थोड़ा सा हाँ सर थोड़ा उतना भी अच्छे से नहीं आ हाँ सर हाँ।
ये, ये एट्टी आ रहा है। अच्छा अब देखिए अब आ रहा है, चेक करिए, ओके ठीक है।
हाँ सर हाँ सर आ रहा है।
और अगर प्रॉफिट आपको बांटने में दिक्कत होता है बच्चों तो आप इसको वर्किंग नोट में शो कर सकते हैं। ये मैं बना रहा था क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक बार यहां चेक कर तो ये वाला शो हो रहा है, ये वाला पार्ट, ओके।
हाँ सर
तो विनोद और Mohan one by two into thirty four four hundred, seventeen two hundred, Mohan भी one by two into thirty four four hundred, seventeen two hundred. ठीक है बच्चों, इसको आप वर्किंग नोट में शो कर सकते हैं। तो यह बन गया पीएल अप्रोप्रिएशन। ठीक है, और बच्चों एक बात और आपको बताना चाहूंगा, यहां मैं लिख रहा हूं फिर उसको मैं रब कर दूंगा।
कैपिटल कब लिखना है और करंट कब लिखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। कई बार बच्चों का इस वजह से दो एक नंबर कट जाता है। यहाँ पे आप नोटिस करिए, हर जगह मैंने कैपिटल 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 लिखा है, ठीक है। तो याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन में फिक्स लिखा हुआ है, फिक्स, तो हर पार्टनर के आगे मुझे क्या लिखना पड़ेगा बच्चों? करंट। बिकॉज फिक्स में बच्चों दो अकाउंट बनता है, एक कैपिटल और एक करंट, और सारा एडजस्टमेंट करंट में होता है। यानी अगर यहाँ पे क्वेश्चन में फिक्स लिखा होता, V's current, M's current, salary में भी सैलरी किसको मिली थी? सैलरी मिली थी आपको वी को, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया वीज कैपिटल। लेकिन अगर फिक्स लिखा होता तो मैं यहाँ पे लिखता वीज करंट। तो याद रखिएगा बच्चों, अगर फिक्स लिखा है तो हर पार्टनर के आगे आपको क्या लिखना पड़ेगा? करंट, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग। और अगर क्वेश्चन में फ्लक्चुएटिंग लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है बच्चों? फ्लक्चुएटिंग। तो अगर क्वेश्चन में फ्लक्चुएटिंग लिखा है तो फ्लक्चुएटिंग में सिर्फ एक अकाउंट बनता है, वो है कैपिटल, और हर पार्टनर के आगे आपको क्या लिखना है? कैपिटल। और अगर क्वेश्चन साइलेंट है, अगर क्वेश्चन साइलेंट है,
मैंने जब पीछे जाएगा ना।
अगर क्वेश्चन में बोला ही नहीं है बच्चों कि फिक्स है या फ्लक्चुएटिंग, तो हम उसको एज्यूम करते हैं फ्लक्चुएटिंग, और तब भी क्या लिखोगे? कैपिटल। जैसे इस क्वेश्चन में लिखा ही नहीं था बच्चों कि फिक्स है या फ्लक्चुएटिंग, तो हमने उसको क्या एज्यूम कर लिया? फ्लक्चुएटिंग, और हर जगह क्या ओपन कर दिया? कैपिटल। ठीक है बच्चों, सैलरी विनोद को मिला था, विनोद कैपिटल। नेट प्रॉफिट इधर ले लिया, यहां आ गया कैपिटल। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इधर वर्किंग नोट छह छह परसेंट, वन लाख का six percent six thousand, sixty thousand का six percent three thousand six hundred. Salary मिला सिर्फ विनोद को per month, Vinod capital three thousand into twelve thirty six, फिर इसके टोटल से इसको माइनस किए थर्टी फोर फोर हंड्रेड, रेशियो नहीं दिया था तो हमने उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ठीक है बच्चों, तो ध्यान रखिएगा बच्चों, अगर इक्वली बांटना है, दो है तो वन बाई टू, तीन होते तो वन बाई थ्री। आज के लिए बस इतना ही, अब हम अगले वीडियो में बाकी के क्वेश्चंस करेंगे। Good night.